Hello and welcome to mdhil. मैं जानती हूँ कि इन दिनों हम सभी को हर पार्टी में Healthy Glowing Skin की ज़रूरत होती है। इसके सीक्रेट्स जानने के लिए मिलते हैं स्किन और हेयर एक्सपर्ट स्वाति गुप्ता से।
मुझे लगता है सबसे अच्छी टिप है अच्छी नींद। मैं आमतौर पर you know यही सलाह देती हूँ कि आप दो या तीन रातें अच्छी नींद सोएँ, क्योंकि बाहरी कोई भी चीज़ आपको इतना फ़ायदा नहीं करती जो अच्छी नींद कर सकती है। दिन में ढेर सारी तरल चीज़ें पीते रहें, जैसे पानी, you know juices, lime juice, green tea. अगर आप बाहर जाते वक्त मेकअप का इस्तेमाल करते हैं तो सोने से पहले उसे निकालना बहुत ज़रूरी है। चाहे आप अ, कितने भी अ, कितने भी थके क्यों ना हों, लेकिन अ, मेकअप निकालना बहुत ही ज़रूरी है, उसे भूलना नहीं चाहिए। सोते वक्त आपके चेहरे पर बिल्कुल मेकअप नहीं होना चाहिए।
और ऐसा क्यों है?
अम, क्योंकि ये आपके पोर्स को क्लॉग कर देता है और अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको पिंपल इमीडिएटली आ सकता है या अगले दिन बहुत बुरा रैश भी हो सकता है या कभी-कभी वो अ, कभी एक दो दिन बाद भी आ सकता है। इसलिए मेकअप की परत निकालना बहुत ज़रूरी होता है। रात भर आपकी स्किन का सांस लेना ज़रूरी है। मेकअप निकालने के बाद अपनी स्किन के हिसाब से you know कोई भी प्रोडक्ट लगाना चाहिए। अ, मैं किसी चीज़ का नाम नहीं ले सकती क्योंकि अलग स्किन टाइप्स को अलग चीज़ें चाहिए।
मॉइस्चराइजर या फिर
अ, तो अगर आपकी स्किन बहुत ड्राई है या आपकी एज ज़्यादा है तो आप कोई एंटी एजिंग क्रीम या हैवी नरिशिंग क्रीम लगाइए। अगर आप जवान हैं तो किसी भी मिल्क क्रीम वॉश से वॉश कर सकते हैं, लेकिन अ, कुछ ना कुछ तो करना ही चाहिए। आप बिना कुछ किए या ना लगाए सो नहीं सकते। अगर आप अपने बालों में बहुत स्टाइलिंग करते हैं और अगले दिन आपको बाल धोने हैं तो थोड़ा सा ऑयल या ऐसा कुछ लगा दीजिए। ये सिर्फ इसीलिए क्योंकि जब आप अ, कंघी करेंगे तो वो अच्छी तरह से स्मूथली होगा, वरना अगर आप ऐसे ही सिर को वॉश करेंगे तो बाल एकदम उलझ जाएँगे और जैसे मैंने कहा उस वक्त वो सबसे ज़्यादा कमज़ोर होते हैं और टूट सकते हैं।
thank you thank you so much. तो ये थी कुछ टिप्स जिससे आप अपना ख्याल रख सकते हैं और इस पूरे सीजन में खूबसूरत दिख सकते हैं। mdhil के साथ बने रहने के लिए थैंक यू और आपका भी thank you.
Thank you.